इस्थानी सुराज्य संस्था की विधान परिशत चुनाफ का काउंट नौन शुरू है शुक्रवाद 10 दिसंबर को मद्दान होगा इसकी पहले राशनितिक दलो ने नतीचों को अपने पक्ष में करने के लिए पासा फेकना शुरू कर दिया है इसके लिए एड़ी चोटी का जोड लगाया जा रहा है इस बीच भाशपा शहर अध्यक्ष एवं विधायक प्रवीन दटके ने दावा किया कि कॉंग्रिस में अपना उमीदवार बदलने की चर्चा है दूसी तरफ भाशपा पर पलटवार करतीवे कॉंग्रिस ने आरोप लगाया कि भाशपा जीतने की स्तिती में नहीं इसलिए अव्वा फैलाने का धंदा कर रही है क्या प्रवीन दटके कॉंग्रिस की प्रवक्ता है जो विधवार की घोशना कर रहे हैं अगर भाशपा को इसी धंग से चुनाव लड़ना है तो लड़ले अशी चरचा शहराँ चुरुई आज सकाय मी तैंच उमेद्वारां ची में प्रवा साइकली तैंने स्वताहों सांगितला की महाविका सागरीचा म Bentleyत उमेद्वारा है आणि शहरा तशी चर्चा है कि कॉंग्रेस उमेदवार बदलते आए और एका अपक्ष उमेदवाराला मट टाका समंटे है ज़र अशी गोष्ट असेल तर एका योड़ा मोठे राचके पक्षाचा है दुर्दैवा आए कि एक तो दुसर्या पक्षाचन उमेदवार घाएचा त्याला उमेदवारी द्याईची त्याचा करता दिल्ली वर्न पत्रा आएचा अणि इलेक्षनला आची साथ तारिखाया साथ आट नौ अन्डाहाला मट टाका आएचा है अणि चर्चा घड़वना आएची कि आमी उमेदवार बदलतो है या पेक्षा दुर्दैवी घटना कॉंग्रेश शकात हो शकत नाई अणि जर असो होना रसेल अणि अपक्षा उमेदवारा जर कॉंग्रेश आपला उमेदवार मानना रसेल माजी जी माहित्यती बदलतो है आएचा आएचे खसता टेन पक्षा चाहिए त है मलाश मट की सहा सूँचा है भाज़वचे काई बेश्पी चाहिए काई काई या खॉंग्रेश चाहिए मा भाजब चा सूँचा है उमेदवार ही कसा सँचा हुआज है प्रवीन दटके ने कहा कि बहार से आए और आरसेस का स्वेम सेवक है इसलिए कॉंग्रस ने चोटू भुहर को उमीदवार बनाया दिली से ए भी फार्म लाया गया जब किरकिरी हुई तो अब एन समय पर निर्दली उमीदवा मंगेश देशमुक को मद्दान करने की चर्चा है हम भी तीन दिन से यह चर्चा सुन रहे हैं दूसरी पार्टी से उमीदवार लेना टिकेट देना और अब चर्चा कराना की उमीदवार बदल रहे हैं यह कॉंग्रेस पार्टी का दुरभाग यह है निर्दली उमीदवार मंगेश देशमुक के तीन पार्टी की सदस्य स इसमें भाजपा कॉंग्रेस और बसपा के हैं छे सूचक भाजपा के हैं कॉंग्रेस को भाजपा नहीं चलती लेकिन भाजपा से आयात किया और भाजपा सूचक की उमीदवार चलते हैं क्यामरा परसन राजपा मोहर के साथ अभिशेक पान सी बीसे नियूस नाखपूर